आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सुपर टेस्टी हेल्दी नाश्ता की रेसिपी, जिसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। साथ ही में हम बनाएँगे chutney, जिसे आप इस रेसिपी के साथ खा सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा ये खाने में टेस्टी लगता है। आज हम ना तो मैदा का यूज़ करेंगे, ना चावल, ना आटा का।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रियंका और Priyanka's masala zone में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
इस नाश्ता को बनाने के लिए मैंने यहाँ रवा का यूज किया है, जिसे सूजी भी बोलते हैं। तो मैंने यहाँ बारीक वाला सूजी का यूज किया है। यदि आपके पास बारीक वाला सूजी ना हो तो उसे ग्राइंडर जार में डालकर उसे ग्राइंड करके यूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ दो कप बारीक वाला सूजी लिया है। साथ ही में डालेंगे हम आधा चम्मच साबुत जीरा, स्वाद के अनुसार नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे हमने बारीक काट लिया है, दो हरी मिर्च का यूज़ करेंगे, उसे भी काट कर यूज़ करना है। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दही। नॉर्मल दही डालना है आपको, ज़्यादा खट्टा दही का यूज़ मत कीजिएगा। और अब हमें इसमें पानी डालकर अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहें तो इसमें अपनी मनपसंद सब्जियों को भी ऐड कर सकते हैं, जैसे शिमला मिर्च, गाजर, ये सभी। जितना आप इस नाश्ते को हेल्दी बनाना चाहते हैं उतना सब्जियों को आप इसमें ऐड करके बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए हमने पानी डाल दिया है। दो कप हमने रवा लिया था और दो कटोरी हमारा पानी का यूज इसमें हो गया है। तो बस इसे मिक्स करेंगे और इसे 10 मिनट के लिए हम रेस्ट देंगे। इसे रेस्ट देने से क्या होगा कि ये जो सूजी है ना वो अच्छे से फूल जाता है, तो बहुत ही अच्छा नाश्ता ये बनकर रेडी होगा। तो यहाँ देखिए मैंने कवर कर दिया है और अब हम आगे की तैयारी करेंगे। तो अब हम chutney बनाएँगे। इसके लिए एक कढ़ाई लेना है और आपको इसमें डालना है दो चम्मच सरसों का तेल। साथ में डालेंगे हम दो सूखी लाल मिर्च। यहाँ मैंने तीन चार लहसुन की कलियाँ लिया है जिसे छीलकर हम यूज करेंगे। एक मीडियम साइज़ का रफली कटा हुआ प्याज का यूज़ करना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ का टमाटर जिसे रफली कट कर लिया है। तो आज जो हम chutney बनाने वाले हैं वो टमाटर और प्याज की chutney बनाएँगे। बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन होता है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से एक बार ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा आपको। तो देखिए टमाटर हमने डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, नमक डालने से टमाटर और प्याज बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। हमने दो सूखी लाल मिर्च का भी यूज़ किया है तो आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और बस इन सारी चीज़ों को हमें पाँच मिनट तक इसी तरह से मिक्स करना है। इसे हम थोड़ी देर के लिए कवर करके रखेंगे ताकि ये जो प्याज और टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए पाँच मिनट के बाद हम इसे चेक करते हैं। तो यहाँ पाँच मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसमें यूज़ करेंगे दो से तीन चम्मच डेसिनेटेड कोकोनट। ये जो कोकोनट का बुरादा आता है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप कच्चा नारियल भी इसमें घीस कर डाल सकते हैं। तो बस इसे मिक्स करना है और इसे ठंडा कर लेना है। तो जब तक ये मिक्सचर ठंडा होता है, हम बैटर को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए 10 मिनट के बाद हम बैटर को चेक कर रहे हैं और ये बहुत ही अच्छे से फूल गया है। सूजी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है जब आप इस तरह से 10 मिनट के लिए रेस्ट देते हैं। तो बस इस बैटर को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे और भी ज़्यादा स्पॉन्जी बनाने के लिए हम इसमें इस्तेमाल करेंगे इनो। तो यहाँ मैं एक से डेढ़ चम्मच इनो का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा का भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ डेढ़ चम्मच इनो का इस्तेमाल किया है। इसे हम डालेंगे और इसके ऊपर हमें दो से तीन चम्मच पानी डाल देना है, जिससे कि ये आप देखेंगे कि इसमें झाग सा बनेगा और इसे आपको एक ही डायरेक्शन में फेंटना है। मतलब ये जो मिक्सचर है ना, उसे एक ही डायरेक्शन में आपको फेंटना है और फटाफट से इसे जिस कंटेनर में इसको बनाना चाहते हैं उसमें आपको डालकर इसे बनाना है। तो यहाँ देखिए मैं इसे एक ही डायरेक्शन में मिक्स कर रही हूँ। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हमें इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ इस्तेमाल किया है केक टीन का। तो आपके पास जो भी बर्तन अवेलेबल हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बस उसे आप तेल से अच्छे से ग्रीस कर लीजिएगा। तो मैंने यहाँ बटर पेपर का यूज़ किया है, उसे डालने के बाद हम इसे तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और अब बैटर को इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे। इनो डालने से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट ये बनकर नाश्ता रेडी होता है। बैटर डालने के बाद आपको इसे टैप टैप करना है और इसे स्टीम करना है। तो स्टीम करने के लिए मैंने पहले से ही स्टीमर में पानी डालकर रेडी कर लिया है। तो जब पानी गर्म हो जाए तो उसके अंदर आप चाहें तो इस तरह का स्टैंड डाल सकते हैं और इसके ऊपर आप केक टीन को रख सकते हैं। तो बस इसे हम 10 मिनट के लिए कवर करेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम पकने देंगे। जब तक हम chutney को भी पीस लेते हैं तो यहाँ जो है प्याज और टमाटर अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसे ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे।
तो यहाँ मैंने इसे डाल दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। तो आधा कप के करीब आपको इसमें पानी डालना है और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। तो यहाँ देखिए हमारा बहुत ही बढ़िया chutney बनकर रेडी हो गया है। लेकिन अभी हमें इसमें और भी काम कुछ करना है। तो सबसे पहले हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो यहाँ 10 से 12 मिनट हो चुका है और अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो चेक करने के लिए आप चाहें फोक का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ टूथपिक से जब इसे चेक किया तो इसमें बैटर नहीं लग रहा है। तो समझिए आपका ये जो नाश्ता है वो रेडी हो चुका है। अब हम इस chutney के लिए तड़का बनाएँगे। तो इसके लिए मैंने एक तड़का पैन लिया है। इसमें हमने एक चम्मच सरसों तेल यूज़ किया है। आधा चम्मच मस्टर्ड सीड डालेंगे और थोड़ा सा करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ता और मस्टर्ड सीड का कलर आपको अच्छे से चेंज होने देना है। जब chutney में इस तड़का को आप डालिएगा ना तो आपका जो chutney है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ देखिए बहुत ही टेस्टी यम्मी chutney बनकर रेडी हो गया है। हमने तड़का भी लगा दिया है और इस chutney को आप किसी भी चीज़ के साथ, पराठा, पूरी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अब हम इसे साइड में रखेंगे और यहाँ जो हमारा नाश्ता है वो भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। लेकिन इस नाश्ते में हम और भी टेस्ट को बढ़ाने के लिए आगे आपको दिखाएँगे कि क्या करना है। तो सबसे पहले हम इसे डिमोल्ड करेंगे। तो इसके लिए आपको नाइफ से चारों तरफ़ इस तरह से करना है ताकि ये इजीली डिमोल्ड हो सके। और इसके ऊपर आपको एक प्लेट रखना है और इसे टैप टैप करना है। तो ये देखिए, बहुत ही अच्छे से हमारा ये जो नाश्ता है डिमोल्ड हो चुका है और हमने पेपर को भी हटा दिया है। तो इस नाश्ता को अभी हमें और भी फ्राई करना है मतलब इसे हम सेलो फ्राई करेंगे जिससे कि ये नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी लग सके। और आप देख सकते हैं बिल्कुल स्पॉन्जी बना है। तो इसे आप अपने मन चाहे शेप में कट कर सकते हैं। तो इस नाश्ते को मैंने इस तरह से ट्रायंगल में काटा है और इसे हम बीच से भी कट कर लेंगे क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा थिक है मतलब मोटा है साइज़ में और बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना स्पॉन्जी बनकर रेडी हुआ है। आप देख सकते हैं इसका थिकनेस भी। तो मैं इसे सेंटर से हाफ़ करूँगी जिससे कि खाने में ये इजी हो सके। तो यहाँ देखिए बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बना है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगेगा। तो बस इसे हमें सेंटर से कट कर लेना है मतलब दो पीसेज में इसे हम काट लेंगे।
तो यहाँ मैंने सारे नाश्ते को इस तरह से कट कर लिया है। अब हम इसे सेलो फ्राई करेंगे। इसके लिए आपको नॉन स्टिक तवा लेना है। आप चाहें तो आयरन तवा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके ऊपर हमने दो चम्मच तेल का यूज़ किया है। थोड़ा सा सफ़ेद तिल डालेंगे और आधा चम्मच हमें इस पे मस्टर्ड सीड डालना है। ये जो काली वाली राई आता है, इसे डालेंगे और थोड़ा सा हम करी पत्ता का यूज़ करेंगे। आप चाहें तो हरी मिर्च का भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। और इस करी पत्ता का और मस्टर्ड सीड का हमें हल्का सा कलर चेंज होने देना है तो इस तरह से आपको मिक्स करना है। और इसके ऊपर जो हमने नाश्ता के पीसेस को कट करके रखा है, डाल देंगे। और दोनों साइड से हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है मतलब सेलो फ्राई करना है, जिसे ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ देखिए, हमने दोनों साइड से इसे सेलो फ्राई कर दिया है और बहुत ही ज़्यादा ये देखने में भी अच्छा लग रहा है और खाने में तो मत पूछिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सुपर टेस्टी हेल्दी नाश्ता बनकर रेडी है। इसे आप चाहें तो बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं या सुबह शाम के नाश्ता में खा सकते हैं। और इसके साथ हमने chutney का कॉम्बिनेशन रखा है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता रेडी है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को हिट करना ना भूलिएगा ताकि मेरे नए नए रेसिपीज आप तक पहुँचते रहे। फिर मिलेंगे किसी और नए रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।